मेरी शादी को लगभग पांच साल हो चुके थे, लेकिन मेरी बहन और मेरी माँ ने हमें बच्चा देने में मेरी मदद की। अपनी माँ के कहने पर मैंने अपने पति का और अपनी बहन का चक्कर चलवा दिया था, लेकिन ऊपर वाले को तो कुछ और ही मंजूर था। बच्चा होने के बाद मुझे लगा मेरी जिंदगी खुशियों से भर जाएगी, लेकिन मुझे बच्चा तो मिल गया था, लेकिन मेरी जिंदगी में न जाने इतनी सारी मुसीबतें कहाँ से आ गई थी। मैं अब तक भी माँ नहीं बन पाई थी। हालांकि मेरे पति मुझे से बेहद मोहब्बत किया करते थे, लेकिन अब धीरे धीरे मेरे पति के ऊपर भी उनके घर वालों और समाज वालों का प्रेशर बनना स्टार्ट हो गया था कि पांच साल बाद भी तुम अब तक एक बच्चा पैदा नहीं कर पाए हो। ऐसा कहकर मेरे पति को उनके घर वाले और समाज वाले ताना मारने लगे थे। मेरी सास मुझे आए दिन परेशान करने लगी थी और मेरी ननंद तो मुझे बांझ कहकर भी पुकारने लगी थी। हमारे घर में मेरे पति की दूसरी शादी की भी बातें चलनी स्टार्ट हो गई थी और यह बातें जब मैंने अपने कानों से सुनी तो मेरे पैरों से तो मानो जमीन ही निकल गई थी। मैं अब पांच साल बाद आखिरकार अपने माता पिता पर बोझ नहीं बनना चाहती थी। मेरे पिता ने मुझे मुश्किल से पाल पोसकर बड़ा किया था। मेरी और मेरी बड़ी बहन की शादी की थी, लेकिन हम दोनों बहनों की जिंदगी में मानो खुशियां आई और फिर पता नहीं कहाँ गायब हो जाती। और इन सब बातों से मैं और मेरी माँ और मेरी बहन तीनों परेशान रहते थे। उसके बाद मैं कुछ दिन के लिए अपने मायके में चली गई, क्योंकि मेरे ससुराल वालों ने अब मेरा जीना हराम कर दिया था। जब मैं अपने मायके में जाकर अपनी बहन और अपनी माँ को इन सब बारे में बताया तो उन्होंने मुझे एक सलाह दी कि मैं अपने पति को किसी दूसरी औरत से बच्चा करवा दो, जिससे समाज वाले और मेरे ससुराल वाले सभी को एक वारिस भी मिल जाएगा और मेरी जिंदगी भी सुधर जाएगी। लेकिन मैं यह आखिरकार कैसे कर सकती थी? वह मेरे पति थे, मैं उन्हें किसी दूसरी औरत के साथ कैसे देख सकती थी? हालांकि मेरे पति भी मुझे बेहद प्यार किया करते थे, लेकिन उनके ऊपर इतना प्रेशर डाला जा रहा था कि अब उनके मन में भी कहीं ना कहीं मेरे लिए अब खोट पैदा होना स्टार्ट हो गया था। मेरी बहन मुझसे बड़ी थी और वह भी तलाकशुदा थी। वह मेरे माता पिता के साथ घर पर रहती थी। मेरे पिता एक छोटी सी जॉब किया करते थे जो कि दूसरे शहर में रहते थे, तो घर पर मेरी माँ और मेरी बड़ी बहन रहती थी। मैं जब वहां पर गई और उनको मैंने अपनी सारी समस्या बताई, तब मेरी माँ ने सोच समझकर मुझे यह सलाह दी कि तुम अगर अपना घर बचाना चाहती हो तो तुम अपने पति को यहाँ पर बुला लो और उसका चक्कर अपनी बड़ी बहन से चलवा दो, ताकि वे दोनों तुम्हें एक बच्चा कर कर दे दें। और यह बात सिर्फ हम तीनों के बीच में ही रहेगी, क्योंकि हम तीनों घर के लोग हैं। इससे तुम्हारी भी इज्जत बची रहेगी और हमारी भी। जब मैं यह बात सुनी तब मुझे बेहद बुरा लगा कि मेरी माँ मेरे पति के बारे में क्या सोच रही है।
मेरे पति ऐसे बिल्कुल भी इंसान नहीं थे जो कि एक बच्चे के लिए किसी और औरत के साथ सो जाए। लेकिन मेरी माँ और मेरी बहन को इससे कोई आपत्ति नहीं थी। मेरी बड़ी बहन मेरा रिश्ता बचाने के लिए कुछ भी कर सकती थी। हालाँकि मेरी बड़ी बहन भी कहीं ना कहीं मेरे पति को चाहती थी, क्योंकि जब मेरे लिए शादी का रिश्ता आया था, तब यह रिश्ता मेरी बड़ी बहन को पसंद था, लेकिन ऊपर वाले को तो कुछ और ही मंजूर था और इत्तेफाक से मेरी शादी मेरे पति से हो गई थी। कुछ दिनों बाद मैं अपने पति को अपने मायके में बुला लिया था, जहाँ पर मैंने उन्हें कहा था कि हाँ, पर एक बेहद अच्छे डॉक्टर हैं, जिन्हें मैं अपनी समस्या बताई तो उन्होंने मुझे गारंटी दी है कि तुम्हारा बच्चा जल्द से जल्द हो जाएगा। बस तुम्हें कुछ दिन रहकर यहाँ पर दवाइयां लेनी पड़ेगी। और यह बात सुनकर मेरे पति फौरन मेरे मायके में आ गए थे और वह जाकर वहीं पर रहने लगे। उसके बाद धीरे धीरे मेरी बड़ी बहन ने मेरे पति के ऊपर अपना जादू चलाना स्टार्ट कर दिया था। वह उनसे हंसकर बातें करने लगी थी और उनके करीब जाने लगी थी। लेकिन मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था कि आखिरकार मैं कैसे किसी पराई औरत को अपने पति के पास भेज दो। लेकिन मैंने अपने दिल पर पत्थर रखकर यह सब होने दिया और उसके बाद मैंने एक दिन अपने पति को सारी असलियत बता दी, जिसे सुनकर मेरे पति ने मुझे जोरदार छांटा मारा और उसके बाद मुझे कमरे में ले जाकर समझने लगे। जैसे यह बात मेरी माँ और मेरी बड़ी बहन को पता लगी। वह लोग भी हमारे कमरे में आकर बैठ गए और हम सब लोग बैठकर बातें करने लगे थे। मेरी माँ ने मेरे पति को समझाया कि देखो, हमारे पास इसके सिवा अब कोई भी ऑप्शन नहीं है। तुम्हारे घर वाले ही है चाह रहे हैं कि अगर ये बच्चा नहीं पैदा कर पाई तो हम इसे तुमसे तलाक दिला देंगे और हम ये कतई भी सहन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मेरी बड़ी बेटी भी घर पर ही तलाक लेकर बैठी हुई है। हम समाज में आखिर क्या मुंह दिखाएंगे? और तुम्हें सिर्फ एक बच्चा चाहिए, वह बच्चा तुम्हें मेरी बड़ी बेटी दे देगी और किसी को कानों कान खबर भी नहीं होगी कि यह बच्चा इसकी बड़ी बहन का है। और उसके बाद इतना समझाने के बाद मेरे पति भी मान चुके थे, क्योंकि मेरे पति भी आखिरकार एक मर्द थे। उसके बाद लगभग एक हफ्ते तक मेरे पति हमारे मायके में रहे और मेरी बड़ी बहन के साथ क्रिकेट खेलते रहे। उसके बाद वह वापस अपने घर जा चुके थे। जैसे ही वह घर गए, उसके लगभग एक महीने बाद मेरी बड़ी बहन गर्भवती हो चुकी थी और हम बेहद खुश थी। लेकिन सबसे बड़ी समस्या हमारे सामने यह थी कि यह बातों को हमें समाज के सामने से छुपाना था। इसलिए मेरे पति ने अपने घर वालों से यह कहकर दूसरे शहर में शिफ्ट हो गए कि मेरी वहां पर एक अच्छी नौकरी लग चुकी है और मैं वहीं पर रहकर कुछ समय जॉब करना चाहता हूँ और मैं वहीं पर रहकर अपनी बीवी का भी एक डॉक्टर से इलाज करवाया है। उसके बाद में और मेरी बड़ी बहन हम तीनों मिलकर दूसरे शहर में जाकर रहने लगे।
लेकिन मैं खुश थी कि मुझे एक बच्चा मिल जाएगा। लेकिन मुझे कहीं ना कहीं अब यह भी लग रहा था कि मैंने अपने पति को बांट दिया है। मेरे पति की ज़िंदगी में अब दो औरतें आ चुकी हैं, क्योंकि मेरे पति एक अच्छे आदमी थे। वह मेरी बड़ी बहन को अब इस तरीके से नहीं छोड़ सकते थे, क्योंकि वह ऊपर से तलाकशुदा थी और उसके बाद उन्होंने अपनी ज़िंदगी का इतना बड़ा बलिदान मेरे पति और मेरे लिए दे दिया था। तो इसके चलते मेरे पति ने मंदिर में जाकर मेरी बड़ी बहन से भी शादी कर ली थी और उन्होंने कहा कि मैं अब तुम दोनों को एक साथ एक ही घर में रखूँगा। इससे मेरी बड़ी बहन बहुत खुश थी, क्योंकि वह कहीं ना कहीं मेरे पति से बेहद प्यार किया करती थी और मुझे भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि मेरी बड़ी बहन ने मेरी इतनी बड़ी कुर्बानी दी थी। उसके बाद हम वहीं पर तीनों खुशी रहने लगे और लगभग नौ महीने बाद मेरी बड़ी बहन ने एक बेटे को जन्म दिया। उसके बाद उसे बच्चों को लेकर जैसे ही मैं अपनी ससुराल गई।